नमस्कार मित्रों, Study By Virendra sir channel में आप लोगों का स्वागत है। जैसा कि हम लोग दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय गोरखपुर के बीएड 4th SEMESTER से संबंधित प्रश्न पत्रों को हल कर रहे हैं। संभावित जो परीक्षा के दृष्टि से महत्वपूर्ण प्रश्न है उन्हें देख रहे हैं। आइए इसी क्रम में आप लोगों का ये पांचवा पेपर बचा हुआ है, EDUBED-117(B) से संबंधित मैं प्रश्न बना रहा हूँ। POPULATION EDUCATION यानी कि जनसंख्या शिक्षा से जो इम्पार्टेंट प्रश्न परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हैं उन्हें मैं यथासंभव दो वीडियो के माध्यम से, इसके पहले मैं एक चालीस प्रश्नों की वीडियो बनाया, उसके बाद मात्र बत्तीस प्रश्नों का यह सीरीज बना रहा हूँ। आप लोग इसे देखें और मेरा यह उम्मीद है और आशा भी है कि ये सब प्रश्न परीक्षा में आपसे मिलेंगे, पूछे जाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। पहला प्रश्न है, जनसंख्या शिक्षा एक शैक्षिक कार्यक्रम है जिसके कारण परिवार, समुदाय, राष्ट्र और विश्व की जनसंख्या की स्थिति का बोध कराया जाता है, जिससे विद्यार्थियों में इस स्थिति के प्रति तर्कपूर्ण दृष्टिकोण तथा उत्तरदायित्वपूर्ण व्यवहार विकसित किया जा सके। यह किसकी परिभाषा है? तो यह परिभाषा जनसंख्या शिक्षा की यूनेस्को के द्वारा दी गई है। दूसरा प्रश्न है, जनसंख्या का माल्थुसियन सिद्धांत किसने दिया? तो जनसंख्या का माल्थुसियन सिद्धांत माल्थस ने दिया था, जो एक प्रमुख अर्थशास्त्री थे। यह ब्रिटिश अर्थशास्त्री थे और इन्होंने सत्रह सौ उन्यासी, सत्रह सौ उन्यासी में प्रिंसिपल ऑफ POPULATION नामक पुस्तक लिखा। इसी पुस्तक में इन्होंने अपना प्रसिद्ध सिद्धांत दिया कि जनसंख्या ज्यामितीय दर से बढ़ती है, जबकि खाद्यान्न जो हैं वे अंकगणितीय रूप से बढ़ते हैं। तो आप इन प्रश्नों को देख लें, तैयार कर लें। आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या तीन है, निम्नलिखित में से किसे जनसांख्यिकी अध्ययन का पिता कहा जाता है? तो इसे जॉन ग्रांट को कहा जाता है। कार्ल मार्क्स का भी नाम आता है, लेकिन पहले जॉन ग्रांट का ही नाम प्रमुख है। चौथा प्रश्न है, किस किताब में पहली बार जनगणना शब्द का प्रयोग किया गया था? तो यह हम लोगों के गौरव की बात है कि कौटिल्य द्वारा, द्वारा रचित अर्थशास्त्र में जनगणना शब्द का प्रयोग किया गया है। पांचवा प्रश्न है, किस वर्ष को जन के वर्ष के रूप में माना जाता है? तो उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी को जनसांख्यिकीय विभाजन के वर्ष के रूप में माना जाता है। परीक्षा का जो आज आप लोगों का थर्ड पेपर, उसके क्वेश्चन को देखते हुए यह वीडियो मैं बनाया हूँ। मैं एक चालीस प्रश्न से ही संतुष्ट था, लेकिन परीक्षा में जो प्रश्न बना रहे हैं उसके क्वेश्चन बड़े ही स्तरीय हैं, कठिन प्रश्न बनाए जा रहे हैं, इसलिए मैं इन मात्र बत्तीस प्रश्नों को लेकर आया हूं, जिससे कि आपका रिवीजन हो। छठा प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के कौन से राज्य में उच्चतर बाल लिंग अनुपात है? तो मिजोरम में। सातवां प्रश्न है, भारत में जनगणना का क्रमवार आकलन कब से प्रति दस वर्ष के अंतराल पर किया जा रहा है? तो अट्ठारह सौ इक्यासी ईस्वी से। अगर भारत में पहली बार जनगणना की बात की जाए तो अट्ठारह सौ बहत्तर ईस्वी में लॉर्ड मेयो के समय में हुआ था, लेकिन नियमित जनगणना की जो शुरुआत हुई लैंड वायसराय लॉर्ड रिपन के समय में अट्ठारह सौ इक्यासी में हुआ। तभी से लेकर प्रत्येक दस वर्ष पर जनगणना भारत में होती है। आठवां प्रश्न है, भारत में जन्म लेने वाले एक अरबवें शिशु कन्या का क्या नाम रखा गया है? तो आस्था नाम रखा गया है। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या नौ है, 2011 की जनगणना के अनुसार विश्व की कुल जनसंख्या में भारत की भागीदारी है लगभग, तो भारत की जो विश्व की कुल जनसंख्या में भागीदारी है वह सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत है। दसवां प्रश्न है, भारत में प्रतिवर्ष किस देश की जनसंख्या के बराबर वृद्धि हो रही है? तो ऑस्ट्रेलिया के बराबर। प्रश्न संख्या ग्यारह है, 2011 की जनगणना भारतीय जनगणना इतिहास की कौन सी जनगणना थी? तो 2011 की जो जनगणना हुई थी वह पंद्रहवीं जनगणना थी। और यदि यह पूछे स्वतंत्र भारत की चौथी जनसंख्या थी, जनगणना थी, तो स्वतंत्र भारत की सातवीं जनगणना थी 2011 की। तो आप लोग इन प्रश्नों को देख लें और मैं बार बार आप लोगों से आग्रह करता हूं कि आप लोग, मैं प्रश्न जहां से बना रहा हूं टेक्स्ट बुक से, उन टॉपिकों को अच्छी तरीके से आप लोग तैयार कर लें, क्योंकि प्रश्न थोड़ा सा घुमा दे रहा है। डायरेक्ट प्रश्न न पूछकर एनालिसिस बेस्ड प्रश्न पूछ दिया जा रहा है, इसलिए आप लोग तैयार कर लें अच्छी तरीके से। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बारह, 2011 की जनगणना स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद की कौन सी जनगणना है? जैसा कि मैं जिक्र किया था सातवीं जनगणना थी। प्रश्न संख्या तेरह, जनसंख्या की दृष्टि से भारत के तीन सबसे बड़े राज्य सही क्रम है, तो उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र एवं बिहार। चौदहवां प्रश्न है, जनसंख्या की दृष्टि से भारत के तीन सबसे छोटे राज्यों का सही क्रम है। तो जनसंख्या के दृष्टि से भारत के तीन छोटे राज्यों का क्रम है सिक्किम, मिजोरम व अरुणाचल प्रदेश। आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या पंद्रह है, उत्तर प्रदेश में निम्नांकित दशक में उच्चतम जनसंख्या वृद्धि हुई। तो उत्तर प्रदेश में सन उन्नीस सौ इकसठ से इकहत्तर के दशक में सर्वाधिक उच्चतम जनसंख्या वृद्धि हुई। प्रश्न संख्या सोलह है, जनसंख्या घनत्व का अर्थ है। तो जनसंख्या घनत्व का अर्थ है प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले व्यक्तियों की संख्या। प्रश्न संख्या सत्रह है, 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत का औसत जनसंख्या घनत्व प्रति वर्ग किलोमीटर कितना है? तो तीन सौ बयासी व्यक्ति। आइए अगले प्रश्न को देखा जाए। प्रश्न संख्या अट्ठारह है, भारत के बीमारू राज्यों में सबसे घना आबादी वाला राज्य है। तो ये आप सभी जानते हैं बिहार। प्रश्न संख्या उन्नीस है, भारत के किस राज्य में महिलाओं की संख्या पुरुषों से अधिक है? तो केरल में। केरल में साक्षरता दर भी सर्वाधिक है। प्रश्न संख्या बीस है, किसने तर्क दिया कि जनसंख्या वृद्धि का अर्थव्यवस्था पर सकारात्मक और नकारात्मक दोनों प्रभाव पड़ा है? तो यह तर्क डेविड रिकार्डो ने किया और डेविड रिकार्डो का जो कार्यकाल है वो सत्रह सौ जीवन काल है सत्रह सौ बहत्तर से अट्ठारह सौ तेईस ईस्वी। उन्होंने तर्क दिया कि डेविड रिकार्डो महोदय ने कि जनसंख्या वृद्धि का अर्थव्यवस्था पर सकारात्मक और नकारात्मक दोनों प्रकार का प्रभाव पड़ा है। आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या इक्कीस है, किसने जनसंख्या प्रवासन के मध्यवर्ती अवसर मॉडल प्रस्तुत किया? तो स्टाफर द्वारा जनसंख्या प्रवासन के मध्यवर्ती अवसर मॉडल प्रस्तुत किया गया। प्रश्न संख्या बाईस है, किसने जनसांख्यिकीय संक्रमण का सिद्धांत दिया? तो जनसांख्यिकीय संक्रमण का सिद्धांत डब्ल्यू एस थॉम्पसन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी और फ्रैंक डब्ल्यू नोटिस्टीन ने दिया था। आप इसे तैयार कर लें कि जनसांख्यिकीय संक्रमण का सिद्धांत डब्ल्यू एस थॉम्पसन और फ्रैंक डब्ल्यू नोटिस्टीन ने दिया था। प्रश्न संख्या तेईस है, जनसंख्या घनत्व बराबर एक सूत्र है, जनसंख्या घनत्व बराबर कुल जनसंख्या बटे कुल भूमि क्षेत्र। तो आप लोग इसे तैयार कर लें। आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या चौबीस है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में पुरुष और महिला साक्षरता दर क्या थी? तो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में पुरुष और महिला साक्षरता दर क्रमशः बयासी दशमलव एक चार प्रतिशत और पैंसठ दशमलव चार छः प्रतिशत थी। प्रश्न संख्या 25 है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में साक्षरता दर क्या थी? तो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में साक्षरता दर चौहत्तर दशमलव शून्य चार प्रतिशत थी। प्रश्न संख्या 26 है, भारत की जनसंख्या की 2011 वार्षिक वृद्धि दर क्या थी? तो एक दशमलव छः चार प्रतिशत थी। भारत में जनसंख्या की 2011 की जनगणना के अनुसार वार्षिक वृद्धि दर जो थी वह एक दशमलव छः चार प्रतिशत थी। आइए अगले प्रश्न को देखा जाए। प्रश्न संख्या 27 है, विश्व जनसंख्या के असमान वितरण के लिए उत्तरदायी मुख्य कारक हैं। तो विश्व जनसंख्या के असमान वितरण के लिए जो प्रमुख उत्तरदायी कारक हैं वो इस प्रकार से हैं: शहरीकरण, खनिज संसाधनों की उपलब्धता, राजनीतिक निर्णय, जनसंख्या का प्रवास और शैक्षिक का। प्रश्न संख्या 28 है, सामाजिक प्रवासन तब होता है जब लोग जीवन की बेहतर गुणवत्ता के लिए कहीं पलायन कर जाते हैं या कहीं पलायन करते हैं, उसे सामाजिक प्रवासन के नाम से जाना जाता है। तो मित्रों, आप लोग इन प्रश्नों को देख लें और इन प्रश्न जहाँ से मैं जिन टॉपिक या जिन लेसन से उठाया हूँ उसे आप अच्छी तरीके से तैयार कर लें। समय तो कम है लेकिन आप लोग रिवीजन कर लें। अब यही लास्ट पेपर बचा हुआ है। आइए अगले प्रश्न को देखें। प्रश्न संख्या 29 है, पंद्रह से उनसठ वर्ष आयु में भारत की कितनी आबादी है? तो पंद्रह से उनसठ वर्ग आयु वर्ग में भारत की जो आबादी है वो बासठ दशमलव पाँच प्रतिशत है। प्रश्न संख्या तीस है, भारत में जनगणना के संस्थापक कौन है? तो हेनरी वाल्टर महोदय। प्रश्न संख्या इकतीस है, प्रथम भारतीय अर्थशास्त्री कौन है? तो प्रथम भारतीय अर्थशास्त्री के रूप में कौटिल्य विष्णुगुप्त चाणक्य को जाना जाता है। कौटिल्य का अन्य दो नाम विष्णुगुप्त और चाणक्य है। प्रश्न संख्या बत्तीस, भारत के जनगणना आयुक्त कौन है? तो भारत के जनगणना आयुक्त विवेक जोशी हैं। अंतिम प्रश्न, प्रश्न संख्या तैंतीस है, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो आप सभी जानते भी होंगे, विश्व जनसंख्या दिवस ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। तो मित्रों, इस प्रकार मैं दो वीडियो के माध्यम से एक में चालीस और इसमें तैंतीस प्रश्न बताया हूँ। आप लोग इन प्रश्नों को तो तैयार कर ही लें, साथ ही साथ लेसन में इन टॉपिकों को खोज के अच्छे तरीके से रिवीजन कर लें, जिससे कि प्रश्न किसी भी प्रकार से घुमा के पूछे, आपका पेपर अच्छा हो, आप अच्छे अंकों के साथ उत्तीर्ण हों। इन शुभकामनाओं के साथ नमस्कार।